नमस्कार, khabarhaat देखो और सुन रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ खुशबू कौंडल। rahul gandhi ने smriti irani को लेकर बड़प्पन दिखाते हुए कांग्रेस कार्यकर्ताओं से कर डाली ये अपील। दरअसल पूर्व केंद्रीय मंत्री smriti irani ने पिछले कल सरकारी बंगला खाली कर दिया, जिस पर सोशल मीडिया पर कई लोगों ने तरह-तरह की बातें की, टिप्पणियां की। वहीं इसके बाद rahul gandhi ने अपनी पार्टी कार्यकर्ताओं को सख्त हिदायत दी कि वो smriti irani के खिलाफ कोई भी टिप्पणी ना करे। जानकारी के लिए बता दें कि पूर्व केंद्रीय मंत्री को लुटियंस दिल्ली में 28 तुगलक क्रिसेंट बंगला मिला हुआ था। smriti irani को कांग्रेस उम्मीदवार किशोरी लाल शर्मा से शिकस्त मिली थी। लोकसभा चुनाव में शिकस्त के बाद अब उन्हें अपना आवास खाली करना पड़ा, जिसके बाद सोशल मीडिया पर कल से यही चर्चा चली हुई है। जिसके बाद rahul gandhi का एक ट्वीट सामने आता है, जिसमें उन्होंने लिखा, जीवन में हार जीत तो होती ही रहती है। मैं सभी से आग्रह करता हूं कि वे श्रीमती smriti irani या किसी अन्य नेता के प्रति अपमानजनक भाषा का प्रयोग करने और बुरा व्यवहार करने से बचे। लोगों को अपमानित करना और उनका अपमान करना कमजोरी की निशानी है, ताकत की नहीं। वहीं rahul gandhi की पोस्ट पर लोगों के रिएक्शन भी आए हैं। rahul gandhi ने सोशल मीडिया पर जो अपील वाली पोस्ट डाली है, उस पर यूजर्स और उनके समर्थकों ने कमेंट भी किया। एक यूजर ने लिखा कि डन सर, लेकिन ये लोग आपके और हमारे प्रति ज्यादा भयानक बातें करते थे, फिर भी आपने कहा है तो अच्छा है। वहीं एक अन्य यूजर ने लिखा, rahul gandhi जी ने सही कहा, लोगों को किसी महिला को संबोधित करते समय सावधान रहना चाहिए। राजनीतिक मतभेद किसी को बदनाम करने या नीचा दिखाने की परमिशन नहीं देते। राजनीतिक मतभेदों की हमेशा नैतिक मूल्यों को बरकरार रखते हुए आलोचना की जानी चाहिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट कीजिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।